Hey guys, welcome back to the post market Nifty analysis session with us at team Agla Dalal. तो आज हम देखें निफ्टी ने क्या मूवमेंट दिखाई है। देखिए, आज एक गैप डाउन प्रिडिक्टेड था वर्ल्ड मार्केट के सिनेरियो को देख के, बट निफ्टी ने एक स्लाइट गैप अप मूव दिया था और एक हाई बना के एक लो बनाया था जो कल के लो के ऑलमोस्ट क्लोज आ गया था। अब इसने जब एक हायर हाई बनाया है और एक हायर लो बनाया है और इस हाई को भी ब्रेक कर दिया है, तो ये आज के डेट में एक अप ट्रेंडिंग मूव थी निफ्टी की। तो अगर ये कल move up trending move continue रहेगी तो हम कौन से लेवल पे एक लॉन्ग ट्रेड में एंटर कर सकते हैं। देखिए, आप 17150 के लेवल को देखिए, आप यहाँ पर देखिए सपोर्ट टर्न रेजिस्टेंसेस जो हम थियरी यूज़ करते हैं उसके बेसिस पे आप कहाँ कहाँ अपने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंसेस प्लेस कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले आप इस लेवल को, यही है 17150 का लेवल। अभी आप देखिए कि यहाँ पर ये रेजिस्टेंस था, यहाँ पर ये सपोर्ट था, यहाँ पर ये सपोर्ट था, यहाँ पे ये रेजिस्टेंस है। तो ये जोन काफ़ी क्रिटिकल जोन होगा निफ्टी को ब्रेक करने के लिए। यहाँ पर हमारे पास 27 पॉइंट्स का ही बफर है, क्योंकि यहाँ पर आज निफ्टी ने काफ़ी एक्सप्लोजिव अप मूव दे दिया है। अगर ये निफ्टी हमारे इस जोन में कहीं खुलेगी जो है हमारे इस 27 पॉइंट के अंदर, या थोड़ा सा गैप डाउन में भी अगर खुल, खुल जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए हमें। बेसिकली 17,100 से लेके 17,150 के बीच में अगर कल निफ्टी ओपन हो तो हमारे लिए अच्छा सिनेरियो हो सकता है। अब अगर ये इस जोन में निफ्टी हमारे खुले तो हम लॉन्ग साइड में कौन से टारगेट्स लेके चल सकते हैं, हम उसको देखते हैं। देखिए, टारगेट्स की अगर बात जाए तो हम सेवनटीन वन सेवेंटी टू को अपना पहला टारगेट मानेंगे। इसके लिए आपको थोड़ा पीछे भी आना पड़ेगा, क्योंकि आपको ये सिक्स, सेवनटीन वन सेवेंटी टू का जो कंसोलिडेट जो, अ, लेवल है वो आप इस तरह से मार्क कर सकते हैं कि आपको ये एक सपोर्ट दिखाई देगा और आपको यहाँ पर एक रेजिस्टेंस दिखाई देगा। जैसे ही आप इन दोनों को पार कर लेते हो आप सेकेंड टारगेट की तरफ जा सकते हो। तो बेसिकली हमारा 17172 हमारा फर्स्ट टारगेट होगा और 17,200 हमारा सेकेंड टारगेट होगा। इसको भी हमने इसीलिए दो रीजन से लिया हुआ है, एक तो ये कंसोलिडेशन, एक तो ये, और साइकोलॉजिकल नंबर है 17,200। हर होल नंबर पे निफ्टी को यूजुअली कहीं ना कहीं से थोड़ा सा रेजिस्टेंस आता है नीचे जाने के लिए। तो 17,200 हमारा सेकंड टारगेट होगा, 17,172 हमारा फर्स्ट टारगेट होगा और हमारी एंट्री होगी 17,150 पे कल के लिए। अगर हम अभी हम शॉर्ट के, अ, लेवल्स की बात करें निफ्टी में, तो अभी अगर आप देखेंगे कि अगर एक अच्छा शॉर्ट जो लेवल था हमारे आज के लिए वो था कल के लो को ब्रीच करने के बाद, और हम इसी लो का वेट कर रहे थे जो है 16949 के नीचे। बट आज क्योंकि निफ्टी ने इस लो को ब्रेक नहीं किया और एक अप मूव में चले गए थे, तो हमारा ये लो तो इंटैक्ट है, तो हमारे लिए एक अच्छा शॉर्ट मूव जो होगा वो इस लेवल के नीचे होगा। बट अगर हम कल के लिए कोई लेवल मार्क करें, अगर हमें शॉर्ट की तैयारी करनी है कल के लिए, तो आप आ, इस दिन का लो है जो टेंथ का, आप इसको ब्रेक करने के बाद भी एक शॉर्ट मूव में आ सकते हैं। जब आप इसका लो ब्रेक करेंगे तो आप पीछे जाके देखेंगे कि आप सितंबर थर्टी एथ का भी एक सपोर्ट ब्रेक करेंगे, तो 17069 का अगर आप लेवल ब्रेक करेंगे तो आप एक अच्छे शॉर्ट मूव में आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ ये सपोर्ट है, यहाँ ये सपोर्ट है और यहाँ पर ये रेजिस्टेंसेस की जोन है। तो यहाँ सपोर्ट, यहाँ सपोर्ट, यहाँ रेजिस्टेंस और यहाँ रेजिस्टेंस का जो ये जोन है, जैसे ही ये कल ब्रेक हो जाता है आप एक शॉर्ट मूव में एंटर कर सकते हैं अपना एसएल इस हाई को लगा के। अभी इसकी बात करें अगर टारगेट्स की, तो हम देख सकते हैं कि हम 17043 का अपना फर्स्ट टारगेट लगा के चल सकते हैं। 17043 हम क्यों लगा रहे हैं? क्योंकि हम अपने इमीडिएट टारगेट्स, इमीडिएट लेवल्स पे अपने टारगेट्स लगा रहे हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये एक रेजिस्टेंस है और यहाँ पर ये एक सपोर्ट है। तो ये लेवल जो होगा, यहाँ पर ये एक रेजिस्टेंस है और यहाँ एक सपोर्ट है, तो हम इस लेवल पे एक अपना टारगेट लेके चल सकते हैं। जो और एग्रेसिव ट्रेडर्स हैं उनको अगर और सेकेंड टारगेट की तरफ जाना है तो आप 17010 का अपना टारगेट लगा के चल सकते हैं। आप 17,000 भी लगा सकते हैं क्योंकि वहाँ पर भी एक सपोर्ट है, बट इतना मूव निफ्टी में शायद आ, कुछ ही दिन पे आता है। यूजुअली 150 पॉइंट के आसपास के मूव्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं निफ्टी में। तो हम 17010 का टारगेट लगा के चल रहे हैं टारगेट टू, क्योंकि ये कंसोलिडेशन लेवल भी है निफ्टी में जो उसे ब्रेक करना है। अगर ये ट्रेंडिंग रहा तो आप सेवन सिक्सटीन नाइन फिफ्टी के लेवल्स भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं बहुत जल्दी। तो ये थे हमारे लेवल्स लॉन्ग एंड शॉर्ट के लिए कल के लिए, और ऐसे ही अमेजिंग कंटेंट के लिए you can subscribe to our YouTube channel and we'll see you soon.